आज हम लोग जानेंगे भारत की नदियों के बारे में, तो बने रहिए मेरे साथ पूरे।
आज हम लोग जानेंगे भारत की नदियों के बारे में। भारत की नदियाँ प्राचीन काल से ही भारत में बह रही हैं और कुछ नदियों का उद्गम जो हुआ हिमालय निर्माण के बाद भारत में बहना चालू हुई, जैसे गंगा और यमुना नदी हो गया। तो इसलिए नदियों को पढ़ने से पहले एक बार अगर आप लोग भारत की स्थलाकृति को भी पढ़ लें तो ज़्यादा अच्छा होगा। आगे हम उसको भी बताएंगे आप लोगों को। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं भारत की नदियों के बारे में। तो मुख्य रूप से जो भारत की नदियां हैं उसे दो भागों में विभाजित किया जा सकता है या किया गया है, जिसमें से पहला है आपका हिमालय से निकलने वाली नदियां, जिसमें हिमालय से नदी निकलने वाली नदियों को हम लोग जो बोलते थे पूर्ववर्ती नदी भी बोला जाता है उसको। जैसे एग्जाम में कभी कभी पूछ देता है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी पूर्ववर्ती नदी है, तो पूर्ववर्ती समझना भी एक ज़रूरी है। पूर्ववर्ती का मतलब हो गया जो हिमालय के उत्थान के पूर्व से बह रही है, और जब हिमालय का उत्थान हो गया तो उसके बाद ये अपना रास्ता परिवर्तन कर करके और दर्रों के बीच से अपना रास्ता निकाल करके अभी बह रही हैं। जिसमें से दो प्रमुख नदियां हैं, एक है सिंधु और उस सिंधु नदी जो है, और दूसरा है जो आपका ब्रह्मपुत्र नदी है। तो ये दोनों नदियां पहले डायरेक्ट बहती थी, लेकिन जब हिमालय का उत्थान हुआ तो एक सिंधु नदी जो है ये इधर से मतलब कि आपका लद्दाख काराकोरम जास्कर श्रेणी होते हुए ये निकलती है और आपका पाकिस्तान होते हुए फिर अरब सागर में जाकर के गिरती है। और दूसरा जो है अनु पूर्ववर्ती नदी में सॉरी जो आपका ब्रह्मपुत्र नदी है, तो ब्रह्मपुत्र नदी जिसे तिब्बत में सांगपो नदी के नाम से भी जाना जाता है, तो ये सारी पूर्ववर्ती नदियां हो गई क्योंकि हिमालय उत्थान से पूर्व से ये ये बह रही थी। और दूसरा जो विभाजन किया गया है वो है प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ। तो प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ जिसे मुख्यतः हम लोग क्या बोलते हैं तो अनुवर्ती नदियाँ भी बोलते हैं, क्योंकि अनुवर्ती नदियाँ ये अधिकतर ढाल को फॉलो करती हैं, जिसे अनुगामी या अनुवर्ती कहा जा सकता है। जैसे कि अधिकांश नदियाँ जो है वो प्रायद्वीपीय भारत में वो निकलती हैं, जो पश्चिमी घाट आपका है, पश्चिमी घाट के पठारों से निकलती है, और ये इधर से आकर के अधिकांश नदियाँ आपका बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। तो बंगाल की खाड़ी की तरफ जो पूर्वी घाट है भारत का वो ढलान है, इसलिए अधिकांश नदियाँ उधर ही गिरती हैं, जिसमें आपका कृष्णा, गोदावरी, कावेरी, महानदी ये सारी नदियां हैं। तो ये सारी नदियां आपका अनुवर्ती नदियों के अंतर्गत आएगा। आगे हम लोग देखेंगे कि हिमालय से नदियां जो निकल रही हैं उसमें भी हम लोग विभाजन फिर करते हैं कि कौन कौन सा नदी तंत्र बना हुआ है, जिसको तीन भाग में मुख्य रूप से हम लोग पढ़ सकते हैं या तीन भाग में बांटा गया है। जिसमें पहला है सिंधु नदी तंत्र। सिंधु नदी तंत्र के बारे में हम लोग जानेंगे आगे। उसके बाद है गंगा नदी तंत्र और ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। तो सबसे पहले आइए हम लोग देखते हैं सिंधु नदी तंत्र को। तो सिंधु नदी तंत्र में जैसे कि आप देख रहे हैं कि एक सिंधु नदी है और उसकी जो प्रमुख नदियों में से पांच जो सहायक नदी है वो पांच सहायक नदी आपका सतलज, ब्यास, रावी, चेनाब और झेलम है। तो देखते हैं सिंधु नदी के बारे में। जैसे कि हमने बताया था कि जो सिंधु नदी है ये पूर्ववर्ती नदी है, यानी कि जब हिमालय का उत्थान हुआ उससे पहले से ये बह रही थी, लेकिन जब हिमालय का उत्थान हो गया तो ये यहाँ पे जितने भी दर्रे थे, जास्कर का, काराकोरम का और रोहतांग, सॉरी रोहतांग नहीं, यहाँ पे जो लेह लद्दाख का, ये सारी को काटते हुए ये यहाँ से निकलती है और उसके बाद पाकिस्तान में चली जाती है और पाकिस्तान से होते हुए ये फिर अरब सागर में जा कर के गिरती है। तो इसमें हम लोग देखेंगे ये जो निकलती है वो तिब्बत में एक जगह है मानसरोवर झील, जो कैलाश पर्वत के जो हिमनद है वहाँ से निकलती है। इसकी कुल लंबाई जो है वो आपका 2880 किलोमीटर है और 2880 किलोमीटर में ये पूरे के पूरे भारत में नहीं बहती है, ये अधिकांशतः पाकिस्तान में बहती है। इसका सिर्फ 1114 किलोमीटर जो है वो भारत में बहती है और ये फिर आगे जा कर के अरब सागर में गिर जाती है। इसकी कई प्रमुख नदियां हैं जिसमें से हम नीचे अभी देखेंगे इसकी पांच मुख्य नदियों को, और इसके अतिरिक्त जो ऊपर से कुछ नदी मिलती है जैसे गिलगित नदी हो गई और एक दो नदियां हैं जो ऊपर से आकर के इसमें छोटी छोटी नदियां भी मिलती हैं। तो इसकी सहायक नदियों में से जो प्रमुख नदियां हैं उनमें से जो सबसे प्रमुख नदी है उसमें एक है सतलज नदी। ये सतलज नदी सिंधु नदी के जहाँ से निकल रही थी मानसरोवर झील, उसी के आसपास से सतलज नदी भी निकलती है, सिंधु नदी के आसपास से ही, यानी कि मानसरोवर झील जहाँ पे था, जो मानसरोवर झील के पास एक राकस ताल करके भी है, राकस ताल के पास से ही माना जाता है कि इसका उद्गम स्थल है सतलज नदी का। जो सतलज सतलज नदी है उसकी कुल लंबाई आपकी है 1500 किलोमीटर, और 1500 किलोमीटर में भी इंडिया में सिर्फ वो है वो आपका 1050 किलोमीटर ही इंडिया में है। ये सतलज नदी को आगे चल के हम इसमें डिटेल में जानेंगे जब हम इसको बारे में पढ़ेंगे, इसके नदी घाटी परियोजना जब होए तो उसमें भाखड़ा नांगल जो सबसे बड़ी बांध है वो जो इस पर बनाई गई है, और इसमें इंदिरा गांधी कैनाल के बारे में भी हमें पढ़ना है, तो वो सब हम आगे देखेंगे। फिलहाल अभी बेसिक जो है नदी के बारे में वो हम सिर्फ जान ले रहे हैं। सतलज नदी के बाद हम लोग देखते हैं ब्यास नदी, जो सतलज से ठीक ऊपर है। ब्यास नदी को माना जाता है कि ये पूरी तरह से जो निकलती भी इंडिया में है और इसका समाप्ति भी मतलब इंडिया में ही हो जाता है, क्योंकि ये आगे चल करके सतलज नदी में मिल जाती है ब्यास नदी जो है। और इसकी लंबाई भी ज़्यादा नहीं है, ब्यास नदी का आपका लंबाई है 470 किलोमीटर मात्र, 470 किलोमीटर। और ब्यास नदी आपका निकलता है कहाँ से, तो रोहतांग दर्रा। रोहतांग दर्रा कहाँ है आपका, हिमाचल प्रदेश में। जब हम आगे जाएंगे तो उसमें दर्रे भी पढ़ाएंगे आप लोग को, जिसमें कि किस जिले में, सॉरी किस राज्य में कितने दर्रे हैं, कौन कौन से दर्रे हैं। तो ये जो निकल रही है वो रोहतांग दर्रे से ब्यास नदी निकल रही है और आकर के सतलज नदी में मिल जा रही है, और इसकी कुल लंबाई 470 किलोमीटर है। आगे हम लोग देखते हैं रावी नदी के बारे में। तो रावी नदी भी ये रोहतांग दर्रे के पास से ही निकल रही है। अधिकतर जो हम देखेंगे वो रोहतांग दर्रे के पास से ही ये निकल रही है। रोहतांग दर्रा आपको पहले भी बताए थे हिमाचल प्रदेश में है। तो हिमाचल प्रदेश से ये निकलने के बाद रोहतांग दर्रे से इसकी जो इंडिया में जो लंबाई है वो आपका 725 किलोमीटर है रावी नदी का। 725 किलोमीटर इंडिया में इसका बहाव है। और ये आगे जा करके ये डायरेक्ट सिंधु में नहीं मिलती, ये जाकर के चेनाब नदी में मिल जाती है। अभी जैसे ब्यास नदी जाकर के सतलज में मिल गई, रावी नदी जाकर के चेनाब में मिल गई। तो आगे हम लोग देखेंगे चेनाब नदी को। तो चेनाब नदी जो है ये आपका बड़ा लाचा दर्रा है। बड़ा लाचा दर्रा ये भी आपका हिमाचल प्रदेश में ही है, और उस जगह को बेसिकली बोला जाता है लाहौल स्पीति। लाहौल स्पीति एक वहाँ जिला है जहाँ से ये निकलता है चेनाब नदी।
ये चेनाब नदी निकलने के बाद इंडिया में इसका बहाव है 1180 किलोमीटर। चेनाब नदी का 1180 किलोमीटर इंडिया में बहाव है। इसके बाद ये यहाँ से निकल करके चेनाब नदी जो है वो सीधा आपका आते हुए हम देखेंगे कि सीधा ये सिंधु नदी में आकर के मिली हुई है चेनाब नदी। और बाकी इसके आगे पीछे जो सहायक थे वो रावी नदी है और आगे भी Jhelum पड़ेंगे। तो नेक्स्ट हम लोग का Jhelum. तो झेलम नदी जो है आपका कहाँ से निकलती है? तो ये आपका कश्मीर से निकलती है। कश्मीर में एक जगह है शेषनाग, तो कश्मीर में एक जगह है शेषनाग जहाँ से झेलम नदी निकलती है। और इससे लगातार ये एक क्वेश्चन बनते आया है कि श्रीनगर किस नदी के किनारे है। तो इसमें हम लोग ये भी याद रखेंगे कि जो श्रीनगर शहर है, जो जम्मू कश्मीर की राजधानी है, तो वो आपका झेलम नदी के किनारे ही बसा हुआ है। और इसका हम आगे देखेंगे कि इसका भारत में जो लंबाई है ये 724 किलोमीटर है, यानी कि लगभग लगभग आपका जितना रावी का है उतना आपका झेलम का भी लगभग में सेम ही है। सॉरी, ये आपका भारत में नहीं, इसका कुल लंबाई है ये 724 किलोमीटर कुल लंबाई है। और भारत में आपका जो है झेलम का मात्र 400 है, 400 किलोमीटर, 400 किलोमीटर भारत में है, जबकि कुल लंबाई आपका 724 किलोमीटर है। तो ये एक हो गया आपका पूरा जो सिंधु नदी तंत्र का एक नदी घाटी जितना भी है या नदी जितना भी है। तो इसको अब हम लोग सीक्वेंस भी कभी कभी पूछता है। मेन है कि इसको समझना कि कैसे हम लोग इसको समझ के याद रखेंगे और किस तरह का क्वेश्चन एग्जाम में आएगा। तो बेसिक बेसिक चीज़ जैसे हम लोग सीख लिए कि कहाँ से निकलती है, इसकी लंबाई कितनी है, कौन से शहर के किनारे है। एक चीज़ और कि इसका सीक्वेंस भी पूछता है कभी, तो अगर आप लोग सीक्वेंस याद करना चाहें तो सिंधु तो है ही सबसे ऊपर में, और नीचे से अगर हम लोग जाना चाहें तो एक कोड बनता है, एक कोड बनता है, अगर आप अपने अपने तरीके से याद कर सकते हैं। इसमें से आपका ये हो गया सतलज, ये हो गया ब्यास, ये हो गया रावी, ये हो गया दोनों मिला करके, ये जो दोनों है दोनों मिला करके हो गया चेनाब, और जो लास्ट में है ये हो गया आपका Jhelum. तो ज्योग्राफी जब भी पढ़िए, ज्योग्राफी को कोशिश कीजिए कि उसको लिंक करके पढ़ने का, और उसको एटलस के साथ उसको ढूंढ करके पढ़िए कि कहाँ पे कौन सा स्थान है, किधर से जाता है। इसके अलावा सिर्फ नदी ही नहीं, नदी के अलावा आपको पढ़ना होगा यहाँ पे कौन कौन से दर्रे हैं, कौन सा दर्रा उत्तर में है, कौन सा दक्षिण में है, इसका सीक्वेंस भी याद रखना पड़ता है। तो सीक्वेंस याद रखने के लिए एक हम जो बनाए हैं अपने अनुसार से, जैसे कि साबरा चना झाल, इसमें आपका नीचे से है, नीचे से ऊपर की ओर सीक्वेंस बना हुआ है। अब इतना याद हो जाएगा, उसके बाद आप ऊपर से नीचे भी याद रख सकते हैं, नीचे से ऊपर भी। और जो आपका लास्ट में रहेगा वो तो सिंधु है ही, जो लास्ट में आपका सिंधु है। तो इतना हम लोग अभी देखें, ये पूरा का पूरा आपका था, ये सिंधु नदी तंत्र था। आगे हम लोग देखते हैं नेक्स्ट जो हिमालय से निकलने वाली नदी तंत्र में है, उसमें से आगे हम लोग देखेंगे गंगा नदी तंत्र के बारे में।